ओम प्रिय दिव्यात्मन, ओम श्री परमात्मने नमः। जो आत्मा है वह प्रत्यगात्मा रूप से नित्य प्राप्त वस्तु है। ये Advaita Vedanta का उद्घोष है। फिर भी हम सब कहते हैं आत्मा को तो हम जानते नहीं हैं, आत्मा को तो देखा नहीं है, आत्मा का तो अनुभव नहीं है, आत्मा कैसे प्राप्त होगी, आत्मा का ज्ञान कैसे होगा। तो यह जो गुत्थी है और सबसे बड़ा जो रहस्य है कि जो आत्मा प्रत्यगात्मा रूप से नित्य प्राप्त वस्तु है, प्रत्यगात्मा अर्थात आपकी आत्मा, प्रत्येक जीव की, प्रत्येक भूत की अंतरात्मा के रूप में वह नित्य प्राप्त वस्तु है, कभी भी अप्राप्त हो नहीं सकती है, अर्थात आपसे कभी भी वह भिन्न तत्व नहीं है। आपके अस्तित्व का जो अंतरतम केंद्र है वह प्रत्यगात्मा है और प्रत्यक चैतन्याभिन्न अद्वितीय तत्व ही तत्व ही सच्चिदानंद घन ब्रह्म है। तो इस तत्व को समझने के लिए आज आपके समक्ष पूज्यपाद JagatguruAdiShankaracharya की जो अमर रचना Atmabodh है उसके एक श्लोक के माध्यम से इस रहस्य को रखते हैं और इस गुत्थी को सुलझाने, समझने और समझाने का प्रयास करते हैं। जो नित्य प्राप्त वस्तु और जो प्रत्यगात्मा के रूप में नित्य प्राप्त है, आपका अधिष्ठान है, और फिर भी वह अप्राप्त सी प्रतीत होने वाली जो आत्मा है उसका क्या स्वरूप है, क्यों अप्राप्त सी लगती है। तो JagatguruAdiShankaracharya अपनी अमर रचना Atmabodh के 44वें श्लोक में कहते हैं, आत्मा तो सततं प्राप्तः अप्यप्राप्तवत् अविद्या तत्नाशे प्राप्तवद् भाति स्वकण्ठाभरणं यथा, स्वकण्ठाभरणं यथा।
जिस प्रकार से कभी-कभी बहुत से लोगों को गले में ही वह हार पड़ा हुआ है या दूसरा आभूषण शरीर के किसी न किसी अंग में वैसे ही पड़ा हुआ है, लेकिन उन्हें भ्रम हो जाता है कि मेरा हार भूल गया, मेरा आभूषण भूल गया, कहाँ गया, किधर खो गया, ढूंढते फिरते हैं। उसी प्रकार से यह जो जीव है उसे लगता है कि यह आत्मा तो प्रतीत नहीं हो रही है, आत्मा का तो बोध नहीं हो रहा है, आत्मा तो नहीं है। यह जो नित्य प्राप्त वस्तु, जो सततम प्राप्तम, शाश्वत नित्य प्राप्त तत्व है आत्मा, वह अज्ञान के कारण अप्राप्त सी प्रतीत होती है। ध्यान दीजिए, वह जो प्रत्यगात्मा रूप से जो आत्मा नित्य विद्यमान है आपके अंदर और आपके बाहर और शाश्वत सतत तत्व है, अज्ञान के कारण, केवल अज्ञान के कारण, भ्रम के कारण, अविद्या के कारण, अपने स्वरूप के अज्ञान के कारण अनुपलब्ध सी प्रतीत होती है। जैसे कि आत्मा नाम की कोई वस्तु तो मैं नहीं जानता, आत्मा क्या है, मैं तो शरीर को जानता हूँ, मैं नाम रूपात्मक जगत को जानता हूँ, आत्मा को तो शब्दों में शास्त्रों में सुना है, लेकिन मेरे अपने जीवन में तो आत्मा नाम की किसी वस्तु का मैंने अनुभव नहीं किया। ये आम जीव अज्ञान के कारण कहता है। तो इस रहस्य को सम्यक प्रकार से आप समझ लें अगर ये करके, तो आपकी जो आध्यात्मिक यात्रा है क्रांतिकारी मोड़ ले लेगी और गति ले लेगी। आपके समक्ष जो इस श्लोक के चार पद हैं, चारों की सम्यक व्याख्या करूंगा। और वास्तव में तो इस श्लोक मेरे लिए तो इतना क्रांतिकारी श्लोक है कि मैं इस एक श्लोक पर सात दिन कम से कम दो दो तीन तीन घंटे का प्रवचन कर सकता हूं। लेकिन मुझे कम से कम आप एक घंटा ध्यान से श्रवण करें तो आपके समक्ष आपके जीवन की जो मूल गुत्थी है, मूल समस्या है, और उस समस्या को सुलझाने के उपाय क्या हैं, सब अगले एक घंटे के अंदर ही रखने का प्रयास करूंगा मैं।
तो इस श्लोक के चार पद हैं। आत, आत्मा तु सततम प्राप्तम, आत्मा नित्य प्राप्त है, अप्राप्य, अप्राप्यवत अविद्या, अविद्या के कारण, अज्ञान के कारण ही अप्राप्त सी प्रतीत होती है। पहले पद को लेते हैं। अब देखिए, एक एक शब्द में इतने क्रांतिकारी संदेश है कि रोमांचित हो उठता हूं मैं। आत्मानं सततम प्राप्तम, नित्य तत्व या सतत जो तत् शब्द है, आत्मानम, आत्मा तो सततम प्राप्तम, इस, इस शब्द पर ध्यान दें, इसकी गहराई पर ध्यान दें। इसीलिए कहा गया है, जो आज इस बात का थोड़ा सा स्वादन कराऊंगा कि Vedanta में ऐसा क्यों कहा जाता है कि जिस, जिस तत्व का श्रवण एक बार करें, जिस ज्ञान के संदर्भ में, Brahmavidya में, आत्मविद्या में, जिसका श्रवण एक बार करें, उसका मनन सौ बार करें और उस पर निधि ध्यासन हजार बार करें और लक्ष बार अर्थात लाख बार उस पर ध्यान करें, समाधि में जाएं, तो तत्काल वह जो अप्राप्त सी प्रतीत होने वाली वस्तु जो आत्मा है, जो अपना स्वरूप है, वो प्रकट हो जाता है, ज्ञात हो जाता है, उसकी Aparokshanubhuti हो जाती है। एक बार श्रवण किया, उस पर मनन सौ बार, उस पर निधि ध्यासन हजार बार एक ही तत्व पर, और उस पर ध्यान या समाधि लाखों गुना। इस तत्व को दूसरे रूप में भी रखते हैं कि जो श्रवण है एक बार जो किया गया, उससे सैकड़ों गुना ज्यादा महत्व है उस पर चिंतन मनन करना, हजार गुना ज्यादा महत्वपूर्ण है उस पर निधि ध्यासन करना, और लक्ष्य गुना अर्थात लाख गुना महत्वपूर्ण है या लाभप्रद है उसमें समाधि लगा लेना, उस तत्व के आत्मसात करके समाधिस्थ हो जाना निर्विकल्प समाधि में, Aparokshanubhuti करके उस समाधिस्थ होकर के उस प्रत्यगात्म स्वरूप जो अपना आत्मा है उसमें प्रतिष्ठित हो जाना। ये Atmabodh की विधि है, साक्षात अपरोक्ष ब्रह्म ज्ञान की विद्या है। तो इसलिए एक एक शब्द को थोड़ा मैं एक ही श्लोक में एक एक शब्द की कितनी गहराई है इसको समझने के लिए, ये Brahmavidya है, Vedanta दर्शन Brahmavidya है, ये आम विद्या नहीं है। Brahmavidya एक एक शब्द में, और वो भी JagatguruAdiShankaracharya के ये शब्द हैं, एक एक शब्द में संपूर्ण वांग्मय, वैदिक वांग्मय छुपा है रहस्य। अगर मंत्र दृष्टा हो, ऋषि हो, तत्व को जब जानता हो तब समझ में आएगा कि इसके पीछे का रहस्य क्या है। तो कह रहे हैं आत्मा तो सततम प्राप्तम, आत्मा नित्य प्राप्त है, सतत प्राप्त है। इस सतत शब्द जो नित्य शब्द है, इसकी क्रांतिकारी महिमा को आप समझें। क्यों कह रहा हूं ऐसा? क्या सृष्टि में आप एक भी वस्तु, एक भी द्रव्य, एक भी पदार्थ को जानते हैं जो नित्य प्राप्त है, जो शाश्वत रूप से विद्यमान है? इसमें दो तत्व हैं, एक तो शाश्वत और अस्तित्व में या विद्यमान में या प्राप्त। और प्रत्येक जीव को कह रहे हैं, प्रत्येक भूत को कह रहे हैं कि ये नित्य प्राप्त वस्तु है तुम्हारे लिए, हे जीव, हे मनुष्य। ये जो आत्मा है वह प्रत्यगात्मा रूप से तुम्हें नित्य प्राप्त है, सतत प्राप्त है। इसका क्या तात्पर्य हुआ? ऐसा कोई विधि नहीं, कोई व्यवस्था नहीं, ऐसी कोई समस्या नहीं, ऐसी कोई सत्ता नहीं जो तुमसे इसे भिन्न कर सके। कभी भी न किसी देश से, न किसी काल से, न किसी वस्तु से यह बाधित होकर के अप्राप्त हो जाए, क्योंकि यह आत्मा देश काल वस्तु अपरिच्छिन्न तत्व है। न तो इसे देश बाधित कर सकता है, न काल बाधित कर सकता है, न कोई वस्तु विशेष बाधित कर सकती है। यह सर्वगः है, सब देश में है, सब काल में है, सब वस्तु में भी नित्य व्याप्त वस्तु है। जो हमारी प्रत्यगात्मा है वही आत्मा है, और वही प्रत्यक चैतन्याभिन्न जो अद्वितीय तत्व है वही सच्चिदानंद घन ब्रह्म है। ये उपनिषदों का, Advaita Vedanta का उद्घोष है। तो सृष्टि में अगर सबसे ज्यादा आप बोलते हैं गुड न्यूज, खुशखबरी देने वाला हूं, लोग बोलते हैं गुड मैसेंजर। सृष्टि में इसके महत्व को समझे तो मनुष्य के लिए और जीवों के लिए इससे ज्यादा बड़ी क्रांतिकारी खुशखबरी, गुड न्यूज तो कहीं कोई कल्पना तक नहीं की जा सकती है। जो सृष्टि का आधार अधिष्ठान है, जो सर्वस्व है, सर्वत्र है, जो सर्वरूप है, वह नित्य प्राप्त है तुम्हें बिना किसी प्रयास से, बिना किसी प्रयत्न के, बिना किसी साधना के। वह तुम्हारा अंतरतम स्वभाव है।
तुम्हारे अस्तित्व के केंद्र पर वह आत्मा प्रत्यगात्मा रूप से नित्य भाषित हो रहा है, नित्य जगमगा रही है वह आत्मज्योति। और उस ज्योति का जन्म नहीं, उस ज्योति की मृत्यु नहीं, उसमें कोई विकार नहीं, इसलिए वह सतत ज्योति है। वह आत्मज्योति इसलिए नित्य प्राप्त ज्योति है। उसे अप्राप्त करने का या अप्राप्त होने का कोई उपाय नहीं है। तुम दुनिया के अगर महामूर्ख हो, महापापी हो, महादुष्कर्मी भी हो, तो आत्मा तुम्हारी अप्राप्त नहीं होती है। यह तो मन बुद्धि और जो जीव भाव है, जो कर्ता कर्ता जो अहंग है, वह पापी पुण्यात्मा है। उसका जो प्रकाशक है, उसका जो अधिष्ठान है, वह आत्मा तो नित्य निर्मल, नित्य शुद्ध, नित्य पवित्र तत्व है। उसे कलुषित कलंकित करने का कोई उपाय नहीं है। वह लिपायमान नहीं होता है, वह नित्य असंग तत्व है। इसलिए सबके अंदर और सबके बाहर वह आत्मा तो सतत रूप से, नित्य रूप से प्राप्त तत्व है, प्राप्त वस्तु है। अर्थात किसी भी स्थिति में, विपरीत परिस्थिति में सृष्टि की कोई सत्ता नहीं है। मेरे समस्त शत्रु मिल करके भी पृथ्वी लोक के, देवलोक के, ब्रह्मा विष्णु महेश भी अगर चाहें तो मेरी आत्मा को अप्राप्त करने की क्षमता नहीं रखते हैं, क्योंकि जो मेरी आत्मा है वही परमात्मा है, वही सर्वशक्तिमान इस जगत का अधिष्ठान है। उसकी इच्छा मात्र से वायु अपनी गति में लग जाता है, अग्नि तप और तेज देती है, सूरज प्रकाशित होने लगता है। वह तत्व मेरा जो चैतन्य प्रकाश है, आत्म प्रकाश है, वह परात पर है। उससे परे कोई सत्ता नहीं, उससे इतर कोई शक्ति नहीं। इसलिए यह तो सिद्ध हुआ, और यह सिद्ध अगर समझ में आ जाए तो मानव के लिए जो नित्य दुखी हो रहा है, क्षुद्र क्षुद्र वस्तुओं को प्राप्त करने के लिए भय से, मृत्यु के भय से, रोग के भय से, अभाव के भय से, शत्रु के भय से, भिन्न भिन्न भय से ग्रस्त हो रहा है, दुखी हो रहा है, खिन्न हो रहा है, उसे इस का तात्पर्य समझ में आ जाए कि जो प्रत्यगात्मा रूप से विद्यमान जो मेरी आत्मा है वही सच्चिदानंद घन ब्रह्म है और वह नित्य प्राप्त तत्व है। कौन? सतचित आनंद स्वरूप, जो शाश्वत सत्य है, जो नित्य अविकारी है और जो अनंत अखंड ज्ञान है और जो आनंद का अनंत सिंधु है, वह नित्य व्याप्त है, नित्य प्राप्त है और मेरी प्रत्यगात्मा के रूप में मुझे नित्य प्राप्त है। वह सर्वशक्तिमान सत्ता, सर्वव्यापी सत्ता, समस्त प्रेम सौंदर्य और आनंद का जो अधिष्ठान है, जो आदि अंत रहित अस्तित्व है, जो आत्म सूरज है, ज्ञान सूरज है, वह मेरी प्रत्यगात्मा और प्रत्यक चैतन्याभिन्न जो अद्वितीय तत्व है, वह ब्रह्म है, वह सच्चिदानंद घन है, वह तो नित्य प्राप्त वस्तु है, सदा प्राप्त वस्तु है। उसमें न जन्म है न मृत्यु है। न जायते म्रियते वा कदाचिन्। भगवान कृष्ण कहते हैं BhagavadGita में, न उसकी मृत्यु न उसमें जन्म, वह तो शाश्वत सत्य है। नासतो विद्यते भावो ना भावो विद्यते सतः। उस सत तत्व का जो सतचित आनंद है, उस सत सत तत्व का तो कभी अभाव हो ही नहीं सकता है, और जो असत है उसका कभी भाव नहीं, अर्थात अस्तित्व नहीं हो सकता है। अस्तित्व में सत के रूप में तो एकमात्र जो तत्व उपलब्ध है वह आत्मा है। वही तुम्हारी प्रत्यगात्मा है, वही सच्चिदानंद घन ब्रह्म है और वह नित्य प्राप्त है। उसके इतर जो कुछ भी तुम्हें लगता है ये नाम रूपात्मक जगत के रूप में, इनमें से किसी की कोई सत्ता नहीं। ये कल्पित हैं, उसी में ये कल्पित हैं, अध्यास मात्र हैं। ये नित्य परिवर्तनशील जगत है, ये नित्य परिवर्तित होने वाला जो दृश्यमान जगत है उसका साक्षी मैं प्रत्यगात्मन रूप से जो साक्षी दृष्टा हूं, मैं नित्य तत्व हूं। मेरी सत्ता को असत्ता में करने वाली कोई सत्ता नहीं, क्योंकि मैं परात्पर तत्व हूं, मुझसे परे कोई तत्व नहीं। मैं सर्वशक्तिमान तत्व हूं, सर्वव्यापी तत्व हूं, सर्वज्ञाता हूं, एक अद्वितीय चैतन्य तत्व हूं मैं। अनंत ब्रह्मांड अनंत लोग मुझ में ही कल्पित होकर के जिनका आविर्भाव प्रतीत सा होता है। मुझ में ही उनकी स्थिति रहती है क्षण भर की, और मुझमें ही विलीन हो जाते हैं, मुझमें कोई अंतर नहीं, क्योंकि मैं तो नित्य प्राप्त वस्तु हूँ, नित्य अस्तित्व में मैं ही हूँ, मेरे सिवा कोई अस्तित्व में नहीं है। ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या। इसलिए इसकी माता को समझे कि जो नित्य प्राप्त वस्तु है, आपको अब अपने जीवन पर आप आइए, जो जो श्रेष्ठ से श्रेष्ठ है, जो महान से महान है, जो सम्राटों का सम्राट है, वो आपको नित्य उपलब्ध है, सतत रूप से उपलब्ध है, अनायास ही स्वभाव रूप से उपलब्ध है, बिना किसी प्रयास के चेष्टा के वह उपलब्ध है। लेकिन तुम्हें अपने व्यवहारिक जीवन में तो क्षुद्र से क्षुद्र पदार्थ के लिए, एक रोटी के टुकड़े के लिए कितना परिश्रम करना पड़ता है, प्रेम की एक बूंद के लिए, सौंदर्य के एक कण के लिए, आनंद की एक कणिका के लिए तुम भीख मांगते हो दर दर की, मुझे प्रेम करो, मुझे सुख दो थोड़ा सा, मुझे कहीं आनंद मिल जाए। सोचो, क्षुद्र से क्षुद्र भी जो प्रेम है, सुख है, आनंद है, सौंदर्य है, उसके लिए तुम्हें कीमत चुकानी पड़ती है, प्रयत्न करना पड़ता है, प्रयास करना पड़ता है, फिर भी वह कणिका मात्र भी मिलती है या नहीं मिलती है, यह सुनिश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता है। और दिन रात उसी में लगे हुए हो अज्ञान के कारण। परंतु जो समस्त प्रेम का अधिष्ठान है, अनंत आनंद सिंधु है, जो सौंदर्य निधान है स्वतः, जो शाश्वत अस्तित्व है, न वह देश से बाधित हो सकता है, न काल से बाधित हो सकता है, न वस्तु से बाधित हो सकता है, न वह अर्थात न वह देश उसे सीमित कर सकता है, न काल सीमित कर सकता है, न कोई वस्तु सीमित कर सकती है। वह सर्वत्र सर्वरूप एक रस व्याप्त तत्व जो आत्मा है, उसे तुम न जान रहे हो। जो सर्वस्व है, जो सर्वत्र है, जो नित्य है, जो स्वयंभू है, जो अखंड है, अनंत है, जो तुम्हारा स्वभाव है, तुम्हारा अंतन, अंतरतम तुम्हारा परिचय है, अपना आपा है, जो अनंत प्रेम सौंदर्य आनंद की खान है और नित्य प्राप्त है, उसे भूल कर अज्ञान के कारण तुम जगत में दर दर की ठोकर खा रहे हो, भिखारी बने हुए हो तुम। मुझे कोई प्रेम करो, मुझे थोड़ा धन दे दो, मुझे थोड़ा सुख दे दो। कोई धन किस लिए अर्जित करते हो? सुख के लिए। सारा संघर्ष किस लिए है? जितनी युद्धें होती हैं इतिहास में, मानव इतिहास में, किस लिए? सुख के लिए। और सुख का जो अनंत आनंद सिंधु है वह तुम हो। तुम्हारे केंद्र पर जाकर देखो, अपने प्रत्यक्ष चैतन्य अभिन्न जो तत्व है, नित्य भाषित होने वाला जो तुम्हारा साक्षी दृष्टा है, वह तो नित्य प्राप्त है। तो आत्मा नित्य प्राप्त वस्तु है, इसका तात्पर्य क्या हुआ? आनंद का अनंत महासागर तुम्हें नित्य प्राप्त है, प्रेम का अनंत महासागर तुम्हें उपलब्ध है, सतत उपलब्ध है, स्वभाव सिद्ध है वह तुम में, वह स्वभाव सिद्ध अधिकार है। सौंदर्य का अनंत निधान है, वह तुम्हें नित्य उपलब्ध है। और क्षुद्र सौंदर्य प्रेम आनंद की कणिका के लिए तुम भीख मांग रहे हो, जो इस समस्त सृष्टि का सृष्टा है, जो विधि का विधाता है, जो नियति का नियंता है, वह तुम्हें नित्य उपलब्ध है। यही आत्मा जो परमात्मा है, जो सच्चिदानंद घन ब्रह्म है, यही विधि का विधाता है, नीति का नियंता है, सृष्टि का सृष्टा है, और वही तुम्हारी प्रत्यगा, प्रत्यगात्मा है। और तुम भयभीत हो, अभाव से ग्रस्त हो, भिक्षु बने हुए हो, तुम दर दर की ठोकर खा रहे हो। तुम्हारे सिवाय तो कुछ है ही नहीं, कोई है ही नहीं जिसके लिए तुम कोई कामना करो। तुमसे भिन्न कुछ भी नहीं है और तुमसे श्रेष्ठ कुछ भी नहीं है। एकमात्र तुम सत्य हो, तुम ही समस्त ब्रह्मांड में सभी पदार्थों, सभी वस्तुओं को व्याप्त करके, ओत प्रोत करके तुम ही उनके अधिष्ठान हो, तुम ही व्याप्त हो। तुम नित्य, एकमात्र नित्य प्राप्त वस्तु हो। इससे ज्यादा देखिए, विश्व के इतिहास में और विश्व के साहित्य में जो आध्यात्मिक साहित्य भी हैं, उसकी वैधता वैज्ञानिकता पर न जाकर के अगर साहित्य के रूप में भी लिया जाए तो ये बात किसी कवि की कल्पना के रूप में इतनी विराट है कि जिसे ये समझ में आ जाए वह नृत्य करने लगेगा। दुनिया का सबसे बड़ा दुखी, खिन्न भिन्न, दरिद्र भी तत्काल नृत्य करने लगेगा, झूम उठेगा। ये सृष्टि की सबसे बड़ी क्रांतिकारी खोज है कि वह जो परम है, जो श्रेष्ठ है, जो श्रेयस है, जो आनंद का अनंत महासागर है, वह मुझे नित्य प्राप्त है। उसे अप्राप्त होने का भी प्रयास नहीं, कोई उपाय ही नहीं है। तुम मकान बनाते हो, थोड़ा सा धन उसमें जमा करते हो, नित्य डरते हो, बैंक, बैंक में पैसा जमा किया है, डरते हो, आजकल बहुत फ्रॉड हो रहे हैं, मिस कॉल आरबीआई ने भी <laughs> इशू किया है वार्निंग, मिस कॉल से सावधान रहें। डिजिटल पेमेंट मोड में अगर आप कार्ड वगैरह यूज करते हैं, कभी भी आपका पैसा लाखों का लाख रोज न्यूज में आता है, इनका लाखों रुपया चला गया, इनका चला गया। ये तो आज का, और युगों युगों से भी चोर चुरा ले जाएगा, डकैत चुरा ले जाएगा, राजा महाराजा सबको। सैनिक किस लिए रखते थे, सुरक्षाकर्मी किस लिए रखते थे? धन है। भगवान रामचंद्र को जब बालक थे, किशोरावस्था में जब योग वशिष्ठ का ज्ञान दे रहे हैं महर्षि वशिष्ठ, तो उसमें यह कहते हैं, और राम को यह बोध हो गया और कह रहे हैं कि धन तो कितना बड़ा अमंगल का कारण है, उसे प्राप्त करने में कितना प्रयास करना पड़ता है, और प्राप्त हो जाए तो नित्य इसकी चिंता रहती है, कहीं चला ना जाए, कोई लूट ना ले जाए, कहीं नष्ट ना हो जाए। तुम्हारे इस संसार के जितने भी वैभव हैं, तुम प्रधानमंत्री बने हो, तुम राष्ट्रपति बने हो, नित्य भयभीत हो, कल कहीं कुर्सी चली न जाए। तुम दुनिया के सबसे बड़े श्रेष्ठ हो, धनवान हो, एक नंबर पर मैं हूं, दो नंबर पर मैं हूं, कहीं ये मेरा धन चला नहीं जाए। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज आज कितना लुढ़का ऊपर गया, धड़कन लगी रहती है, मेरा आज कितने लाख का नीचे गया, कितना ऊपर गया। तो सृष्टि का जो, इस जगत का जो सबसे बड़ा धनवान हो या सबसे बड़ा शक्तिशाली राजनीतिज्ञ हो या सबसे बड़ा विद्वान हो, नोबेल लॉरिएट हो, सबको इस बात का भय है कि जो वस्तु मुझे प्राप्त है कहीं अप्राप्त न हो जाए, कहीं चली न जाए, भय से ग्रस्त है। इसलिए मेरी जो पत्नी, मेरी जो प्रेयसी, मेरा जो प्रियतम है, जिसके लिए मैं मर रही थी और जिसके लिए तड़प रहा था और इतने परिश्रम के बाद मिली है और मिला है, कहीं फिर चली न जाए, कहीं वो चला न जाए मुझे छोड़ के। नित्य चिंतित आप, ये प्रत्येक व्यक्ति की अनुभूति। तुम्हें जितने वर्षों से तुम जिसका पीछा कर रहे थे, जिस प्रेयसी के लिए, जिस प्रियतम के लिए, अगर मिल भी गया तो नित्य तुम्हारे मन में ये रहता है कहीं चली न जाए दूसरे के साथ, कहीं वो दूसरे के साथ चला न जाए, मुझे कहीं छोड़ न दे। इसलिए ऐसी, और आजकल तो ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, भारतीय समाज में भी हो रहा है। तो वास्तव में सृष्टि की एक भी वस्तु नहीं तुम्हारे सुख का जो कारण है वो नित्य प्राप्त हो, उसे प्राप्त करने में कितना कष्ट, उसके लिए भिखारी का जीवन, दरिद्र का जीवन, पाशविक जीवन जीते हो, और अगर उपलब्ध भी हो जाती है बहुत जन्मों जन्मों के प्रयास के उपरांत, तो नित्य खो जाने का डर रहता है।
लेकिन इन सब का जो अधिष्ठान है, जो अनंत आनंद सिंधु है, जो शाश्वत जीवन है और जो ज्ञान का अखंड अनंत भंडार है, ज्ञान स्वरूप है, वह तुम्हें नित्य उपलब्ध है। आत्मा तो सततम प्राप्तम। फिर भी तुम नाचे नहीं, फिर भी तुम झूमे नहीं, फिर भी तुम्हारे अंदर क्रांति का उद्घोष नहीं हुआ। सृष्टि में एकमात्र जो क्रांति अस्थाई हो सकती है और होनी चाहिए, यही चेतना के स्तर पर हो सकती है। बाकी जितनी भी क्रांतियां हुई, बोल्शेविक रेवोल्यूशन, माओवादी क्रांति, सांस्कृतिक क्रांति, फ्रेंच रिवॉल्यूशन, अमेरिकन रिवॉल्यूशन, और भारत में भी, ये सब के सब आती हैं, 10 20 50 वर्ष इनका रहता है प्रभाव, चली जाती हैं। मैं बहुत अच्छी तरह से मुझे याद है, ये 1989 की बात है, दिल्ली में पत्रकार के रूप में यह सच्चिदानंद था। तो जिस दिन रूस गोर्बाचेव राष्ट्रपति थे वहाँ के, और वहाँ के पार्लियामेंट के लोगों ने घेर लिया था, और 2-3 दिन के अंदर ही वह धराशायी हो गई बोल्शेविक रेवोल्यूशन, अब कम्युनिस्ट पार्टी, और वहाँ का जो कुछ भी कार्ल मार्क्स, फ्रेडरिक एंजिल्स और लेनिन और स्टालिन, इन लोगों की जो विरासत थी धराशायी हो गई और टुकड़े टुकड़े हो गया सोवियत रूस के, सभी रिपब्लिक अलग अलग हो गए, और मूल रूप से जो साम्यवादी व्यवस्था से वो ध्वस्त हो गई। और चीन में भी देखिए, कहने के लिए तो वहीं राजनीतिक रूप से तो ढांचा उस तरह का है, लेकिन विश्व का सबसे बड़ा उद्योग का जो मॉडल है, जो पूंजीवाद का, वहां पर वो आ गया। कहना क्या चाह रहा हूं यहां पर, ये सब की सब जो क्रांति होती हैं इस मानव इतिहास में क्षणिक होती हैं। लगता है क्या क्या क्रांति हो गई इस देश में, हमारे समाज में, इस धरा पर, अब तो बदल जाएगा सब कुछ। वही जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुई थी, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रैटर्निटी, जिसने सूत्र दिया, कहाँ है ये सब? आज भी उसी तरह से पीड़ित किसी न किसी रूप में अधिकांश जो जनमानस है विश्व का है, युद्ध हो रही है, रूस और रूस किस प्रकार से हमला कर रहा है यूक्रेन पर, धराशायी कर रहा है, और विभिन्न देशों में हो रहे हैं। तो कह ये रहा हूं कि जितनी भी क्रांति का उद्घोष होता है, इतिहास में पढ़ते हो, पुस्तकों में पढ़ते हो, आलेख लिखते हो, शोध करते हो, पीएचडी करते हो, वो सब के सब क्षणभंगुर हैं, आती हैं, 10 साल 20 साल 50 साल रहती हैं, फिर इतिहास के पन्ने में गुम हो जाती है। लेकिन जो शाश्वत क्रांति है, जो अनंत क्रांति है, जो नित्य प्राप्त उस क्रांति का फलितार्थ है, वह तुम हो, तुम्हारा आत्मा है, परंतु तुम तो बेखबर हो।
अपने अनंत वैभव को भूल करके क्षुद्र के पीछे तुम पागल हो रहे हो। इसलिए इस उद्घोष का निहितार्थ समझो, आत्मानम आत्मा तो सततम प्राप्तम। आत्मा सतत नित्य प्राप्त वस्तु है, अर्थात सर्वस्व तुम्हें नित्य प्राप्त है, सर्वत्र प्राप्त है। जो सर्वाधिष्ठान है, सर्वशक्तिमान है, सर्वव्यापी है, सर्वज्ञाता है, वह तुम्हें प्राप्त है। तुम्हारे अपने आपा के रूप में वही तुम हो, तुमसे भिन्न वस्तु नहीं है वह। ये तो व्याख्या करने के लिए द्वैत में ही ये संवाद घटित हो रहा है। तो ऐसा कहा जा रहा है, जिसकी खोज तुम करते रहे हो युगों युगों से और अभी भी जिसकी जो खोज कर रहे हो वह तो तुम्हारे केंद्र पर नित्य विद्यमान है। तुम्हारे जीवन के केंद्र पर वही तो है और वही ब्रह्मांड के कण कण को भी व्याप्त करके है। अणोरणीयम महतो महीयम, उपनिषदों का उद्घोष, जो छोटे से छोटा भी वही है और विराट से विराट भी वही है, वह आत्म तत्व है। वह तुम्हारा प्रत्यगात्मा के रूप में नित्य विद्यमान तत्व है, परंतु उसके अज्ञान के कारण, उसके बोध न होने के कारण तुम दर दर की ठोकर खा रहे हो, भय से ग्रस्त हो, जन्म मरण से ग्रस्त हो रहे हो। इसलिए ये बात, ये सूचना जो है, सूचना मात्र भी कितनी क्रांतिकारी है, इस पर चिंतन करो तो जीवन इससे भी तत्काल क्रांतिकारी परिवर्तन आएगा। अब एक इसका दूसरा जो नित्य प्राप्त वस्तु है, आमतौर पर तीन, तीन तरह की वस्तुओं को हम इस, इस दृष्टि से विभाजित करते हैं। ये आत्मा है, इसे हमने कहा नित्य प्राप्त वस्तु। अब दूसरी किस तरह की वस्तुएं हैं? कुछ वस्तुएं प्राप्त वस्तु की श्रेणी में आएंगी। नित्य प्राप्त, प्राप्त वस्तु, प्राप्त वस्तु और अप्राप्त वस्तु। अप्राप्त या अप्राप्य, और कुछ तो नित्य अप्राप्य या अप्राप्त वस्तु है। इससे प्रारंभ करते हैं। जो नित्य अप्राप्य और अप्राप्त वस्तु क्या है? बाझिन पुत्र, बंध्या पुत्र नित्य अप्राप्त है और अप्राप्य है। मरुभूमि में जलाशय, महासागर, मरीचिका है, कल्पना है, असंभव है। आकाश में बागवानी, आकाश में राजमहल, आकाश में फुलवारी का दर्शन, ये नित्य अप्राप्त है, ये कल्पना मात्र है, न ये प्राप्त होने की संभावना है और न प्राप्य है, तो नित्य अप्राप्य है। अब कुछ अप्राप्त तो है लेकिन प्राप्य है, जैसे अगर हमारे पास मकान नहीं है, दुकान नहीं है, पत्नी नहीं है, पति नहीं है, मित्र नहीं है, धन वैभव ज्ञान नहीं है, जो सांसारिक, ये सब सबके सब प्राप्य हैं, परिश्रम से, धन से, पुरुषार्थ से ये प्राप्य वस्तु हैं, तो इनको प्राप्त कर सकते हैं। कुछ चीजें हैं सबको प्राप्त हैं लेकिन नित्य नहीं है। अब उदाहरण के लिए लीजिए, प्रत्येक जीव को, मनुष्य ही नहीं, प्रत्येक जीव को एक शरीर प्राप्त है, लेकिन क्या वह नित्य है? ये जो शरीर है, ये शरीर तो प्राप्त है, इसके लिए कोई मैंने तो प्रयास नहीं किया है पूर्व जन्म से और माता पिता के और जो भी अपने कर्म, तो ये शरीर तो सबको मिला हुआ है, लेकिन क्या यह शरीर, मेरी इंद्रियां, मेरी मन, मेरा मन और मेरी बुद्धि और मेरी प्राण शक्ति क्या नित्य प्राप्त वस्तु है जिसको तुमने अपना माना है? इस शरीर को ही तो तुमने अपना माना है, इस शरीर को ही तो तुमने माना है कि यही मैं हूं। क्या यह नित्य प्राप्त वस्तु है? नहीं, ये तो तुम जानते ही हो कि यह तो नित्य प्राप्त वस्तु नहीं है। इसी के लिए तो सब दुख है, इसी से तो सब भय है, इसी के कारण तो सब अभाव है, इसी के कारण तो समस्त संताप है। समस्त अमंगल का मूल तो यही है कि यह नित्य प्राप्त नहीं है। इसे बनाए रखने के लिए सुबह से शाम तक इसमें पेट्रोल, शरीर के अंदर पेट्रोल डालने के लिए ही तो परिश्रम कर रहे हो। भोजन नहीं जाएगा, पानी नहीं जाएगा, दो चार पांच दिन एक दो हफ्ते में नष्ट हो जाएगा, ध्वस्त हो जाएगा। अगर नित्य प्राप्त होता मस्त रहते, मेंटेनेंस कॉस्ट नहीं कुछ भी। लेकिन इसे जिंदा रखने के लिए ही सुबह से शाम तक भाग रहे हो, भाग रहे हो, भाग रहे हो, नित्य परिश्रम कर रहे हो दो समय की रोटी खाने के लिए, ताकि इसका भरण हो सके, इसका पोषण हो सके। तो ये नित्य प्राप्त वस्तु नहीं है। अगर ये अप्राप्त न हो जाए, ये नष्ट न हो जाए, इसका विनाश न हो जाए, ये मृत्यु को ग्रस्त न हो जाए, इस, इस, इससे निषेध करने के लिए तुम्हें सुबह से शाम तक कितना प्रयत्न करना पड़ता है, कितना प्रयास करना पड़ता है, कितना धन लगाना पड़ता है, और तब भी इसकी कोई गारंटी नहीं है। अकाल मृत्यु को उपलब्ध हो जाते हैं दस वर्ष की अवस्था में, बच्चा पैदा होते भी मर सकता है, दस वर्ष की अवस्था में भी। तो नित्य जरा भी किसी बीमारी से, महामारी से ग्रस्त हुए, भयग्रस्त हो जाते हो। अभी जो कोरोना महामारी के जो पुनः दोबारा से प्रकोप आने की संभावना बन रही है और कई देशों में एडवाइजरी जारी हो रही है, ये क्यों हो रही है? क्योंकि यह जो शरीर है यह नित्य प्राप्त वस्तु नहीं है। ये विभिन्न बीमारियों, विभिन्न संक्रमणों के संक्रमण से इसके ग्रस्त होने और नष्ट हो जाने की आशंका है, भय है। ये प्रपंच जो है, जो पंचभूतों से बना यह तत्व है, वह नित्य प्राप्त वस्तु नहीं है। यही हमारे समस्त भय का कारण है, समस्त चिंता का कारण है। तो ये शरीर प्राप्त तो सबको है, लेकिन नित्य प्राप्त नहीं है। इसलिए कितने कष्ट हैं, कितने दुख हैं, कितनी चिंता है, इसी के निमित्त तो इतना प्रयत्न, प्रयास और श्रम करना पड़ता है। तो तीन श्रेणी की वस्तुओं को तो आपने जान लिया, नित्य अप्राप्य, प्राप्य और प्राप्त, और नित्य अप्राप्त, प्राप्त। जो प्राप्त की श्रेणी में तो हमारा शरीर भी आ गया बिना किसी प्रयास से, और प्राप्य कुछ चीजें हैं जैसे धन वैभव तो परिश्रम से मिल सकता है, परंतु इन तीनों से परे कोई तत्व है जो नित्य प्राप्त वस्तु है, उसकी सत्ता नित्य है, सत्ता शाश्वत है, वो सतत अस्तित्व में है, उसके अस्तित्व को अनस्तित्व करने वाली कोई सत्ता नहीं है। ये क्रांतिकारी उद्घोष, इसकी विराटता को समझने के लिए तुम्हें बहुत ध्यान से इस पर चिंतन मनन करना होगा। ये तीन स्तर के जो चीजें हैं, इन सबसे परे, इन सब के लिए प्रयत्न प्रयास श्रम करना पड़ता है, तब थोड़ी सी मिलती है, फिर भी ये नित्य नहीं है। परंतु इन सब का जो अधिष्ठान है, जो इन सब का नियंता है, जिसमें ये सब की सब वस्तुएं प्राप्त सी प्रतीत या अस्तित्व सी अस्तित्व में आती सी प्रतीत होती हैं, उन सब का जो अधिष्ठान है वह मेरी आत्मा है, वह तुम्हारा प्रत्यगात्मा है, वह तो नित्य प्राप्त वस्तु है। अब इसकी विराटता और तुम्हारे जीवन में प्रसन्नता का इस सूचना से भी कितना क्रांतिकारी संचार होना चाहिए तुम्हारी धमनियों में कि जो मेरा जो आत्मा है, मेरा जो अपना आपा है, उसे मुझसे भिन्न, मुझसे अलग, मुझसे इतर, मुझे पर करने का कोई उपाय नहीं है। सृष्टि के सारे सैनिक, सृष्टि के सारे अणुबम परमाणु बम भी अगर फेंक दिए जाएं तो आत्मा को मुझसे भिन्न करने का कोई उपाय नहीं है। उसमें रत्ती भर भी खरोंच आने की कोई संभावना नहीं है। उसको प्रभावित करने, दुखी करने, खिन्न करने का कोई उपाय नहीं है, क्योंकि वह नित्य असंग है।
प्रभावी तो सजातीय को सजातीय ही कर सकता है। इस जड़ जगत में ये जितनी घटनाएं हो रही हैं तो जड़ जगत की हैं, जो नाम रूपात्मक जगत है, और मैं चैतन्य तत्व हूं तो चैतन्य का तो जड़ से कभी संपर्क ही नहीं हुआ, स्पर्श ही नहीं हुआ। दुनिया का कोई ब्रह्मास्त्र नहीं, दुनिया का कोई परमाणु बम नहीं, दुनिया का कोई अणु बम नहीं जो मुझे स्पर्श कर सके, क्योंकि नित्य अलिप्त हूं मैं, नित्य अलेपायमान हूं। न मैं इस जगत के नाम रूपात्मक दृश्यमान जगत को कभी स्पर्श करता हूं, न मुझे ये स्पर्श कर सकता है। कैसे? भोले बाबा की जो अमर रचना वेदांत छंदावली है, एक उसका दोहा आपके समक्ष रखूंगा इस तत्व को समझने के लिए, आत्मा के स्वभाव, आत्मा की प्रकृति को समझने के लिए। रहता सभी के संग पर करता न किंचित संग है, रहता सभी के संग पर करता न किंचित संग है, है रंग पक्के में रंगा, है रंग पक्के में रंगा, चढ़ता न कच्चा रंग है, चढ़ता न कच्चा रंग है। ये आत्मा के लिए है। ये जो आत्मा है, जो तुम हमारे जो प्रत्यगात्मा है, वह ऐसा है, ऐसा तत्व है, रहता सभी के संग पर करता न किंचित संग है। ब्रह्मांड के कण कण में वह व्याप्त है, सबके संग में है, परंतु नित्य स्वतः असंग है। सन्निधि मात्र से ही अनंत जगत क्रियामान होता है, अस्तित्व में आता है, परंतु संपर्क नहीं होता है कभी भी। रहता सभी के संग पर करता न किंचित संग है, है रंग पक्के में रंगा, चढ़ता न कच्चा रंग है। उस पक्के रंग में वह रंगा हुआ है जिस पर कोई भी बाह्य भिन्न इतर रंग प्रभावी नहीं होगा, चढ़ नहीं पाएगा। उसके चोखे रंग पर चढ़ पाने की किसी की सत्ता नहीं है, क्योंकि वह ज्ञान रंग है, प्रज्ञान रंग है, चैतन्य रंग है। उस पर किसी का कोई रंग नहीं चढ़ता, अर्थात कोई सत्ता, अणुबम परमाणु बम, कुछ भी किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव स्पर्श करने में सक्षम नहीं है। सूर्य चंद्र अग्नि कोई भी उसे जला नहीं सकती, समस्त महासागर के जल मिलकर उसे भिगो नहीं सकते, वायु ब्रह्मांड की समस्त वायु उसे सुखा नहीं सकती है।
सृष्टि के सारे अस्त्र शस्त्र मिलकर के उस पर छोटा सा घाव करने की क्षमता नहीं रखते हैं, वो नित्य असंग तत्व है। इसलिए इस क्रांतिकारी तत्व की महिमा को समझे। अब आगे दूसरे पद पर चलते हैं कि जो आत्मा नित्य प्राप्त वस्तु है वह अज्ञान के कारण अप्राप्त सा प्रतीत होता है। अज्ञान क्या है? अज्ञान मूल संक्षेप में बताऊंगा चार हैं, लेकिन इन चारों का जो मूल है वह पहला है देहात्म बोध या देहात्म भाव। वह जो नित्य प्राप्त वस्तु आत्मा है उसे नहीं होने का भ्रम क्यों रहता है, ऐसा ज्ञान क्यों बना हुआ? उसका कारण यह है कि हमने युगों युगों से यही मान्यता बना ली है कि हम शरीर हैं और यह शरीर मेरा है, यही मूल अविद्या है, यही मूल पाप है और इसी का फल भोग रहे हो। न तुम शरीर हो, न ये शरीर तुम्हारा है और न तुम्हारा शरीर से कोई संबंध है, यह ज्ञान है। अब ये जानो कि ये शरीर मैं नहीं हूं और न ये शरीर मेरा है, मैं तो इस शरीर के अंदर, इसके अंतरतम केंद्र पर इसका प्रकाशक, इसका अवभाषक हूं मैं, और मेरा इससे कोई संपर्क नहीं है। मैं तो निर्गुण निराकार हूं, ये तो विकारी सगुण साकार तत्व है, ये पंचभूतों से बना प्रपंच क्षणभंगुर है, मैं नित्य शाश्वत तत्व हूं। तो पहला भ्रम देहात्म भाव है कि ये मेरा देह ही मेरा आत्मा है, ये अविद्या है, ये अज्ञान है, इसके कारण आत्मा का बोध नहीं होता। इस अज्ञान से तीन और अज्ञान प्रस्फुटित होते हैं, उन्हें भी संक्षेप में समझो। अब जिस तरह से मैं कहने जा रहा हूं उस तरह से शायद आपको शास्त्रों में ना मिले, लेकिन समस्त उपनिषदों, ब्रह्मसूत्र और BhagavadGita के गहन शोध अध्ययन और निधिध्यासन और मनन के पश्चात ही कह रहा हूं कि तीन जो अंग हैं अविद्या के, वो तीन शब्द के रूप में कह रहा हूं, हीन भाव, भिन्न भाव और खिन्न भाव। हीन भाव क्या है? जब तुम अपने को शरीर मानते हो और यह शरीर मेरा मानते हो तो वहीं तुम्हारे अंदर हीनता आ जाती है, क्षुद्रता आ जाती है, क्योंकि शरीर तो देश काल वस्तु बाधित है। किसी कालखंड में ये कुछ दशक पहले ये शरीर का जन्म हुआ है और कुछ दशक बाद ये मर जाएगा, तो और इस जगह पर कोई दो चार पांच फीट की दूरी में यह अवस्थित है, तो ये देश से बाधित हो गया, काल से बाधित हो गया, और ये शरीर एक सीमित जो वस्तु है इसी में मैं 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 करके मैं बैठा हूं। तो ये देश काल और वस्तु से सीमित जो ये भाव हमने पाला है, इससे हीन भाव आ गया कि मैं मरण को उपलब्ध हो सकता हूं, मुझे रोग लग सकता है, मैं दरिद्र हूं, मैं भिखारी हूं, मैं गरीब हूं।
और क्षुद्र हूँ। ये जो देहात्म भाव तुम्हारे अंदर है उससे ये हीन भाव आ गया, और इसके कारण जो तुम्हारी आत्मा, आत्मा का वर्णन भी जब पढ़ते हो कि शास्त्रों में कि आत्मा तो अनादि है, अनंत है, अजन्म है, अविनाशी है, सर्वशक्तिमान तत्व है, तो तुम सोचते हो किसी लोक में कोई अन्य कोई वस्तु होगी, मेरा क्या, मैं तो नित्य भयभीत हूं, मैं अभाव से ग्रस्त हूं, मैं तो क्षण भर के रत्ती मात्र के प्रेम सौंदर्य आनंद के लिए दर दर की भीख मांगनी पड़ती है, कितना प्रयत्न करना पड़ता है, फिर भी नहीं मिल पाता है। इसलिए तुम्हारे लिए अपनी जो ये देहात्म बुद्धि है वो तुम्हारे अंदर हीन भावना उत्पन्न करती है और वह तुम्हारी आत्मा का बोध होने में बाधक बन जाती है। तीसरी जो बात है वह भिन्न भाव, आत्मा अर्थात परमात्मा अर्थात ब्रह्म अर्थात सच्चिदानंद घन। तो हमने सबने मान रखा है कि ये भगवान जो ईश्वर, ये परमात्मा आत्मा ब्रह्म है, ये कहीं दूरस्थ लोक में बैठा, कहीं जहां पर न हम जा सकते हैं न कोई दूसरा जा सकता है, या दृश्य अगम्य कोई लोक है जहां पर परमात्मा जहां से बैठ करके सबका शासन कर रहा है, मेरा तो उससे कोई संबंध नहीं, मेरे पास कैसे आएगा। और रोते हैं भक्ति मार्ग वाले अच्छे अच्छे जो भागवत कथा करते हैं, आ जाओ शवरिया जुगों जुगों से कर रही हूं प्रतीक्षा, क्या गाते हैं, अब आ जाओ एक बार प्रभु, आ जाओ एक बार। ये जो भावना है अज्ञान जनित, ये, ये भजन भी है। वैसे तो लगता है कि ये भक्ति का प्रतीक है, ये भक्ति, ये भक्ति शास्त्र सम्मत नहीं है, ये वैदिक वांग्मय में ये भक्ति नहीं है। तुम्हारे भगवान कृष्ण और विशेष रूप से भगवान कृष्ण के भक्तों के द्वारा ये सुनोगे, और भगवान कृष्ण दर्जनों बार कह रहे हैं एक BhagavadGita में ही, ईश्वर सर्वभूतानां हृदय से अर्जुन तिष्ठति। ये ईश्वर जो परमात्मा जो ब्रह्म है वह सभी प्राणियों के हृदय में विद्यमान है। दूसरा श्लोक, हृदय सर्वस्य विष्ठितम, सबके हृदय में प्रतिष्ठित है, विष्ठित है, विराजमान है। फिर तेरहवें अध्याय का क्षेत्रज्ञम चापि माम विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत, भगवान कृष्ण का उद्घोष है कि मैं सभी जीवों के अंदर, सभी जीवधारियों के अंदर, सभी शरीरों के अंदर जो देही हूं, समस्त देहों के अंदर जो देही हूं वह मैं ही हूं। क्षेत्रज्ञम चापि माम विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत। भगवान कृष्ण तो साक्षात सबके हृदय में विद्यमान है, ज्ञाता के रूप में, साक्षी चैतन्य के रूप में, दृष्टा के रूप में स्वतः उनके मुख से सुन रहे हो और तुम रो रहे हो, भजन गा रहे हो, आ जाओ संवरिया एक बार, और रो रहे हो। ये पाखंड अज्ञान जनित यह भक्ति है। भक, ये भक्ति ये अज्ञान जनित है, मूढ़, मूढ़, मूढ़ों की भक्ति है ये करके। इसलिए यह जो तीसरी बाधा है ये अज्ञान का तीसरा पक्ष है। और जो चौथा है वो बड़ा एक अद्भुत तत्व आपके समक्ष रखने जा रहा हूं, लेकिन इस वैदिक संस्कृति और सनातन धर्म में ये पाखंड ऐसे फैला कि वो बहुत बड़ी बाधा बन गया है। जो नित्य प्राप्त आत्म तत्व है उसको जानने में वो क्या है? आत्मविद्या Brahmavidya को प्राप्त करने जानने के निमित्त जो विशेष रूप से यहाँ वर्णाश्रम धर्म की व्यवस्था की गई, तो चतुर्थ जो आश्रम है उसे संन्यास आश्रम कहते हैं। ब्रह्मचर्य आश्रम, गार्हस्थ आश्रम, वानप्रस्थ, वानप्रस्थ आश्रम और संन्यास आश्रम। ये बताओ कि इस देश में अभी भी कोई किसी का बेटा, किसी का पति, कोई संबंधी मित्र संन्यास लेने का उद्घोष करता है, अगर निर्णय लेता है तो सब रोने लगते हैं परिवार वाले। इससे बड़ा पाखंड और इससे बड़ी मूर्खता तो कुछ हो नहीं सकती है। इसको मैंने क्या कहा? मैंने खिन्न भाव कहा। खिन्न, खिन्न भाव का कहने का तात्पर्य है, ये अज्ञान के कारण इस विराट संस्कृति में भी लोगों ने ऐसी मान्यता बना ली है कि हमारा बेटा, हमारा बंधु, हमारा पति जो संन्यास ले रहा है वह दुख के मार्ग का चयन करने जा रहा है, वह दुखी होने जा रहा है, दुख का जीवन जीने जा रहा है, भाव का, दरिद्रता का। अरे महामूढ़, दरिद्र का जीवन तो तुम जी रहे हो। वैदिक काल के ऋषियों ने, वैज्ञानिकों ने तो तुम्हें सम्राटों के सम्राट बनाने के लिए इस गैरिक वस्त्र के जो निवृत्ति मार्ग, जिसे संन्यास कहते हैं, संन्यास दुख के मार्ग का चयन नहीं है, नपुंसकता का चयन नहीं है, भिक्षु का चयन नहीं है, यह तो सम्राटों का सम्राट होने का उद्घोष है। जो जन्म और मरण से ग्रस्त था, जो अभाव से ग्रस्त है, जो भय से ग्रस्त है, यह जीव भाव में रहने वाला प्राणी वह अपनी परम स्वच्छंदता, परम स्वातंत्र के उद्घोष के निमित्त सन्यासी बनता है। और तुम्हारी अगर पत्नी, तुम्हारी माता वास्तव में तुमसे प्रेम करती है, तुम्हारा कल्याण चाहती है, तो तुम सम्राटों का सम्राट बनने के लिए प्रस्थान करते हो, तुम उस यात्रा पर निकलते हो। तो अगर उसको ये बोध हो कि यो मेरा बेटा है, मेरा पति है, मेरा मित्र है, जो कोई भी तुम्हारा सगा संबंधी अगर इस निवृत्ति मार्ग का चयन करता है, गैरिक वस्त्र धारण करता है, संन्यास धारण करता है, तो किस लिए? जो आत्मा अप्राप्त सी प्रतीत हो रही है उसका SakshatAparokshaBrahman करने के लिए, क्योंकि उस बोध के हो जाने के पश्चात ही वह सर्वस्व हो जाता है, वह अमरत्व को उपलब्ध हो जाता है, उसके दुखों की आत्यंतिक निवृत्ति हो जाती है, परमानंद की प्राप्ति हो जाती है, समस्त अज्ञान की निवृत्ति हो जाती है और अखंड अनंत ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है और शाश्वत जीवन मृत्यु से सदा सदा के लिए मुक्त होकर अमरत्व को उपलब्ध हो जाता है। इस वैभव को पाने के लिए संन्यासी बनते हैं। इस वैभव के लिए वैदिक व्यवस्था है सन्यास की, गैरिक वस्त्र की। फिर तुम रोते हो कि हमारा मित्र, हमारा पुत्र, हमारा पति संन्यासी बन गया। तो तुमने ये जो भ्रम पाल रखा है कि सन्यास का मार्ग खिन्न मार्ग या दुख मार्ग है, नहीं नहीं, वो परम विराट वैभव का भोग करने के निमित्त जा रहा है। अपने स्वभाव जनित जो उसका सत्यचित आनंद स्वरूप है उसका ज्ञान करने के लिए, उसका बोध करने के लिए, उसे प्राप्त करने के लिए वह जा रहा है, संन्यासी बन रहा है, गैरिक वस्त्र धारण कर रहा है। क्योंकि ब्रह्मविद ब्रह्म ही भवति, आत्मविद आत्मा ही भवति। जो आत्मा को जान लेता है वह स्वतः आत्मा ही हो जाता है, जो ब्रह्म को जान लेता है वह स्वतः ब्रह्म ही हो जाता है, क्योंकि वह सदा ब्रह्म था ही, वह आत्मा ही था, उसे ब्रह्म हो गया था उसमें जीव होने का। वह तो अनंत खंड विनाशी तत्व था, लेकिन उसमें जीव भाव के कारण देश काल वस्तु परिच्छिन्नता का भ्रम हो गया था, जिससे अनंत दुख भोग रहा था। तो ये अविद्या के चार पक्ष हमने बताए, और ये अविद्या के चार पक्ष हैं, इनका ही निषेध करना, इनकी निवृत्ति करना, इनका निवारण करना ही ये सन्यास का, ये सन्यासी का, अध्यात्म का परम परम लक्ष्य है। समस्त उपनिषदों का, BhagavadGita का, Vedas का जो परम उद्देश्य है, प्रयोजन है, यही है कि जो तुम्हें भ्रम हो गया है, जो नित्य प्राप्त आत्मा है उसमें अप्राप्त होने का, इसकी निवृत्ति के निमित्त तुम ये कार्य करते हो और उसके पश्चात तुम जान लेते हो कि मैं ही तो वह हूं जिसे मैं खोज रहा था युग युगों से, जो प्रेम के रूप में, आनंद के रूप में, सुख के रूप में, वैभव के रूप में, धन के रूप में, शक्ति के रूप में जिसे भी तुम खोज रहे थे वह सब मेरे स्वभाव हैं, और मैं अज्ञान के कारण अपने शरीर को अपनी आत्मा मान करके ये अनंत दुख भोग रहा था। आत्मानम आत्मा तो सततम प्राप्तम अप्य प्राप्तवत अविद्या तन्नाशे प्राप्तवत भाति स्वकंठाभरणम यथा। इस प्रकार से ये चारों जो अविद्या के अंग बताए, इस अविद्या के नाश होते ही, इसका निषेध होते ही, इसका विसर्जन होते ही तुम्हें SakshatAparoksha उस आत्मा का दर्शन होता है, उस ब्रह्म का दर्शन होता है, और स्पष्ट रूप से तुम्हें दिखता है कि हाँ, अब मैंने जान लिया, मैं नित्य उस तत्व का दर्शन कर रहा हूं, मैं नित्य उस नित्य प्राप्त आत्मा का दर्शन कर रहा हूं जो इस अनंत ब्रह्मांड का अधिष्ठान है। अब मैंने जान लिया कि मेरी प्रत्यगात्मा रूप से और प्रत्यक चैतन्य भिन्न जो अद्वितीय चैतन्य तत्व है, वही सच्चिदानंद घन है, वही ब्रह्म है, वही परमात्मा है, वही सर्वस्व है और वही सर्वत्र सर्वरूपों में अभिव्यक्त हो रहा है। मुझसे परे ब्रह्मांड में कोई सत्ता नहीं है।
इसलिए गले में ही हार पड़ा हुआ है, परंतु थोड़े देर भ्रम के कारण, विस्मृति के कारण आदमी चिंतित हो जाता है कि मेरा आभूषण कहाँ खो गया, लेकिन वहाँ तो गले में ही पड़ा हुआ हो। जब पता चलता है कि नहीं ये तो मेरे गले में ही, फिर शांति मिल जाती है, प्रसन्नता हो जाती है। उसी प्रकार से जो आत्म तत्व है, तो इसके मार्ग में जो अविद्या के कारण और अविद्या के चार हमने आपको विश्लेषण किए जो अंग हैं, उनका निषेध निवारण निवृत्ति करने के पश्चात नित्य दर्शन होता है परमात्मा का, और नित्य अपने आप में रसास्वादन करते हो उसी आत्मा का, नित्य उस आत्मा में ही रमण करते हो। आत्मरति, आत्मक्रीड़ा, आत्ममैथुन इसीलिए कहा गया क्योंकि उसके सिवाय कुछ बचता ही नहीं है। इसलिए अपने परम वैभव को प्राप्त करने के लिए जो नित्य प्राप्त वस्तु जो तुम्हारी आत्मा है, जो अज्ञान के कारण अप्राप्त सी प्रतीत हो रही है, उसे जान लो। उसे जान करके तुम तत्काल वहीं हो जाओगे और नित्य उसका दर्शन करोगे, क्योंकि सृष्टि में ऐसा कोई बोध नहीं, कोई अनुभूति नहीं, कोई अस्तित्व नहीं जो तुम्हारी आत्मा के बिना, वो आत्मा और सत्ता स्वरूप जो है उसी में तो ये समस्त जगत भान मात्र में, आभास मात्र रूप में, प्रतीति मात्र रूप में तुम्हें बोध हो रहा है। इसलिए जो तुम्हारी आत्मा है वह नित्य प्राप्त है, सर्वप्राप्त है, सर्वत्र है, सर्वस्व है। और अभी तुम्हारी प्रत्यगात्मा के रूप में उसे जानो तो तत्काल तुम अपने परम वैभव को, अपने परम पुरुषार्थ को, जहां पर यह जो क्षुद्र मरण धर्मा शरीर के साथ तादात्म्य किया था, इसे छिन्न भिन्न होकर के तुम ही उस अमर अजर अविनाशी सर्वशक्तिमान सर्वव्यापी तत्व के नियंता और केंद्र अपने आप में ही पाओगे और उद्घोष फिर कर बैठोगे कि मैं ही सर्वत्र हूँ, मैं ही सर्वस्व हूँ, मैं नित्य प्राप्त हूँ, मुझे अप्राप्त करने होने का कोई उपाय नहीं है, और मैं वही शाश्वत शिव हूँ जो सर्वमंगलकारी है, मैं ही सच्चिदानंद घन ब्रह्म हूँ, शाश्वत सत्य हूँ, अखंड अनंत ज्ञान स्वरूप हूँ, आनंद का अनंत महासागर हूँ। अज्ञान के कारण मुझे भ्रम हो गया था, मैं ही ब्रह्म हूँ, मैं ही सच्चिदानंद घन ब्रह्म हूँ और सदा से ही था, परंतु मैं कहीं अन्यत्र खोज रहा था, परमात्मा को अपने से भिन्न रूप में खोज रहा था और अंत में पता चला वह परमात्मा तो मैं ही हूं। यही सबसे बड़ी अविद्या थी, जो परमात्मा जिसे मैं खोज रहा था, जिस भगवान की खोज युगों युगों से कर रहा था, अंत में तो पता चला गुरु कृपा से, शास्त्र कृपा से और स्वतः कृपा से, आत्म कृपा से कि वह जिसे खोज रहा था वह तो मैं ही हूं। इसे ही कहते हैं अपरोक्ष अनुभूति, साक्षात अपरोक्ष ब्रह्म ज्ञान, साक्षात अपरोक्ष आत्मज्ञान। और जब एक बार हो जाता है तो वह ज्ञान जा नहीं सकता है, तुम्हें नित्य सर्वत्र सब में उसी आत्मा का ही दर्शन होता है।
इसीलिए उपनिषदों का उद्घोष है, ब्रह्म वेदम सर्वम आत्मैवेदम सर्वम, सबको आत्मरूप ही जानो, सबको ब्रह्म रूप ही जानो, क्योंकि उस चैतन्य सत्ता के सिवाय ब्रह्मांड में कोई अन्य सत्ता नहीं है। वह एकत्व है, वह अद्वय है, उसके सिवाय उसमें कोई भेद नहीं है, कोई भिन्नता नहीं है। वह ब्रह्म ही सर्वत्र है, वही सर्वस्व है। सबको ब्रह्म रूप ही जानो, सबको आत्मा रूप ही जानो, और फिर तुम्हारे अंदर से प्रस्फुटित हो बैठेगा, तुम चिल्ला उठोगे, चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम।